हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर ShahidTheGamer। फ्रेंड्स, आप भी अगर अपने GTA 5 game में इस मिनी कार को, इस आरसी कार को इंस्टॉल करना चाहते हो तो वीडियो के साथ में बने रहे और वीडियो को बिना स्किप किए देखे, और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं इस आरसी कार का इंस्टॉलेशन जो है वो बहुत ही ईजी है, पर इसे कंट्रोल करना थोड़ा सा ट्रिकी है, तो वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप स्किप कर दोगे तो आगे का स्टेप्स आपको समझ में नहीं आएगा और आप जो है वो इस आरसी कार को कंट्रोल नहीं कर पाओगे। तो चलते हैं इंस्टॉलेशन की तरफ। हाँ तो फ्रेंड्स, उस आरसी कार को डाउनलोड करने के लिए हमें किसी भी ब्राउजर को ओपन करना है, G T A five mods dot com की वेबसाइट पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है आरसी कार। सर्च करने के बाद में जो फाइल आएगी RC car pack add on pack, तो इसे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। इसे कैसे इंस्टॉल करना और कैसे अपलोड करना है मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ, तो वीडियो के साथ में बने रहो, वीडियो को स्किप मत करना। आपको कंट्रोलिंग समझ में नहीं आएगी इसकी कि इसे कंट्रोल कैसे करना है और इसके साथ में जो है वो अटैच कैसे करना है कैमरा और गन। हाँ तो फ्रेंड्स, जो मेरी फाइल है वो डाउनलोड हो चुकी है, तो मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। एक्सट्रैक्ट करने के बाद में हमें ओपन आईवी ओपन करना होगा। अगर आप ओपन आईवी इंस्टॉल नहीं किए हुए हो तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है इसके ऊपर, आप उसे देख के जो है वो इंस्टॉल कर लेना। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो मुझे यहाँ पर विंडोज को सिलेक्ट करना है। ये थोड़ा सा टाइम लेता है स्टार्ट होने के लिए, आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर है कि कितना टाइम लेगा। तो ये स्टार्ट हो गया यहाँ पर। इसे स्टार्ट होते ही हमें टूल्स पे जाना है, ए एस आई मैनेजर पे जाना है और यहाँ पे चेक करना है कि इंस्टॉल है कि नहीं। अगर इंस्टॉल होगा तो यहाँ पे अनइंस्टॉल शो करेगा। मैंने इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए मुझे अनइंस्टॉल शो कर रहा है। अगर आपको इंस्टॉल शो कर रहा होगा तो आप इंस्टॉल कर लेना। तो मैं इसे क्लोज कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं इसे क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद में हमें अपडेट पे जाना है, 64 पे जाना है, डीएलसी पैक पे जाना है। डीएलसी पैक को ओपन करने के बाद में हमें क्या करना होगा, जो ये फाइल है, जो हमारे फोल्डर जो हमने अभी डाउनलोड किया है उस फोल्डर में ये फाइल जो हमें मिलेगी, ये फोल्डर जो मिलेगा उसे हमें यहाँ पर पेस्ट करना होगा। तो अभी मैं यहाँ पर पेस्ट करूंगा तो ये पेस्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ से मैंने एडिट मोड ऑन नहीं किया हुआ है। तो यहाँ से एडिट मोड ऑन करना है हमें। एडिट मोड ऑन करने के बाद में इस वाली फाइल को यहाँ पर हमें ड्रैग करना है। यहाँ पर ये ड्रैग हो जाएगी तो आपको नीचे की तरफ दिख जाएगा कि यहाँ पे ये ड्रैग हो गई है प्रॉपरली। तो हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, रीडमी ओपन करना है हमें। रीडमी ओपन करने के बाद में हमें फिर से ओपन आईवी पे जाना होगा, मोड्स पे जाना होगा, अपडेट पे जाना होगा, अपडेट आरपीएफ पे जाना होगा, यहाँ पर कॉमन पे ओपन करना होगा, डेटा ओपन करना होगा। डेटा ओपन करने के बाद में हमें डीएलसी लिस्ट यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसे हमें क्लिक करके राइट क्लिक करना है, एडिट मोड पे जाना है। एडिट मोड में जाने के बाद में इसे हमें एडिट करना होगा। तो मैं यहाँ पर एक प्रेस करता हूँ और इसे एंटर प्रेस करता हूँ, नीचे की तरफ आता हूँ और यहाँ पर हमें जो है एक लाइन ऐड करना होगा। ये रही वो लाइन। तो मैं यहाँ से इस लाइन को कॉपी कर लूंगा। कॉपी करने के बाद में ओपन आईवी के इस डीएलसी लिस्ट में पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के बाद में आपको कुछ इस तरह का जो लाइन है यहाँ पर पेस्ट हो जाएगी। आप एक बार रीचेक कर लेना ठीक से ये पेस्ट हुई है या नहीं।
इसे पेस्ट करने के बाद में हमें जो है वो सिंपली सेव कर देना है। इसे सेव करने के बाद में जो एडिट मोड है इसे ऑफ कर देना है। एडिट मोड को ऑफ करने के बाद में ये बंद कर देना है। जो हमारी जो वो आरसी कार है हमारे गेम के अंदर अब वो इंस्टॉल हो गई है। तो अब गेम के अंदर मिलते हैं और देखते हैं कि उसे स्पॉन कैसे करना है और कंट्रोल कैसे करना है और जो कैमरा, स्टिकी बॉम्ब और गन कैसे अटैच करना है वो सब देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मेरा गेम है वो ऑन हो चुका है। जो हमने अभी कार पैक इंस्टॉल किया हुआ है उसे तीन कार हमारे गेम के अंदर इंस्टॉल हुई है। तो उसे स्पॉन करने के लिए हमें F8 प्रेस करना होगा। ये एक मेन्यू मोड है, अगर आप इसे इंस्टॉल नहीं किए हुए हो तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है how to mod GTA 5, वो वीडियो देख के जो है आप इसे इंस्टॉल कर लेना अपने गेम के अंदर मेन्यू मोड को। तो हमें व्हीकल ऑप्शन पे जाना है, व्हीकल स्पॉनर पे जाना है। ऑफ रोड में जो है वो कार मिल जाएगी हमें, जो अभी हमने इंस्टॉल किया हुआ है, आरसी कार, मिनी कार, आप कुछ भी बोल सकते हो उसे। तो मुझे नीचे की तरफ आना है और उसे सर्च करना होगा। ये रही वो कार। तो आ, ये कार जो है यहाँ पर आ गई है। एक और कार है, तो ये भी कार जो है यहाँ पर आ गई है। एक और कार है, तीन कार हमने अभी इंस्टॉल किया हुआ है। तो हमें जो बैक करना होगा, बैक करने के बाद में सुपर में जाना होगा, सुपर में जाना होगा और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं नीचे की तरफ आऊंगा और ये तीसरी कार, ये तीनों कार जो है हमारे गेम के अंदर इंस्टॉल हुई है, अभी हमने इंस्टॉल किया है। तो अभी इस कार के अंदर जो है वो बैठना कैसे है, एफ आप प्रेस करोगे तो इस कार के अंदर बैठेगा नहीं है माइकल, क्योंकि इतनी छोटी कार है और माइकल जो है वो इतना बड़ा है तो वो कैसे बैठ सकता है इसके अंदर। तो हमें इसके अंदर एक ट्रिक अप्लाई करना होगा। तो हमें क्या करना होगा, F8 प्रेस करना है। F8 प्रेस करने के बाद में व्हीकल ऑप्शन पे जाना है। व्हीकल ऑप्शन पे जाने के बाद में हमें व्हीकल स्पॉनर पे जाना है, स्पॉन सेटिंग में जाना है। स्पॉन सेटिंग के में जाने के बाद में ऑटो सीट इन व्हीकल को जो है हमें ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद में हमें फिर से बैक करना है, स्पॉनर पे जाना है और ऑफ रोड पे जाना है और उस कार को जो हमने अभी स्पॉन किया था उसे फिर से स्पॉन करना है। ये रही वो कार। तो मैं इसे स्पॉन करते ही जो है मैं कार के अंदर बैठ जाऊंगा। अब मैं इस कार के अंदर जो है मैं बैठ गया हूं और इसे फुल्ली कंट्रोल कर रहा हूं और मैं ये जो कार है वो चल रही है, बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही है। अब इस कार के अंदर जो है हमें बॉम्ब लगाना है, स्टिकी बॉम्ब लगाना है, गन लगाना है और कैमरा लगाना है। तो इसे कैसे लगाएंगे हम, इसके दो तरीके हैं। तो हमें क्या करना होगा, इस F9 प्रेस करना है। F9 प्रेस करने के बाद में इस कार के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में मेन्यू ऑप्शन, मेन्यू कस्टम पे जाना है। मेन्यू कस्टम पे जाने के बाद में यहाँ पर फेंडर्स आएगा, तो रिमोट बॉम्ब, रिमोट बॉम्ब करेंगे तो आपके कार के अंदर जो है वो बॉम्ब अटैच हो जाएगा और बॉम्ब जो है वो लग जाएगा। और अगर आप इसे फुल्ली पूरा अच्छे तरीके से जो है वो अपग्रेड करना चाहते हो तो इस पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में मेन्यू कस्टम पे जाना है। मेन्यू कस्टम पे जाने के बाद में ऑटो अपग्रेड कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो आपकी कार की लुक है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो गई है। तो आप अपने हिसाब से जो है आपको जो अच्छा लगेगा वो हिसाब से आप जो है इसे अपग्रेड कर लेना। अब बात आती है कि इसके ऊपर जो है हम गन और कैमरा कैसे अटैच करें। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, पूरा बैक करना है। हाँ तो फ्रेंड्स हमें नेक्स्ट हमें इस कार के ऊपर कैमरा और गन अटैच करना है। तो मुझे उसके लिए F9 press करना होगा। F9 press करने के बाद में F press करना है, स्पॉन एंटिटी इनटू वर्ल्ड पे जाना है, ऑब्जेक्ट पे जाना है, सर्च पे जाना है, यहाँ पे कैमरा टाइप करना है। कैमरा टाइप करने के बाद में एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते यहाँ पे जो है बहुत सारे प्रॉप्स मिल जाएंगे आपको। तो आपको अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग जो है वो प्रॉप्स ले लेना है, कैमरा ले लेना है। तो मैं इसे यहाँ पर इस कैमरे को जो है मैं स्पॉन कर लेता हूँ। इसे स्पॉन करने के बाद में जो ये कैमरा है मेरे कार के साथ में अभी अटैच नहीं हुआ है, आप देख सकते हो। अगर मैं अपनी कार जो चला रहा हूँ तो ये जो कैमरा है वहां का वहीं है और कैमरा जो है ये हिल रहा नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, F9 press करना है दोबारा से मुझे, और इस कैमरे के ऊपर जाके है राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में अटैचमेंट ऑप्शन पे जाना है और अटैचमेंट अटैच टू समथिंग पे जाना है और यहाँ पर करंट व्हीकल कर देना है। करंट व्हीकल करते ही ये जो है कैमरा आपका जो है वो हाइड हो जाएगा। एक्चुअली ये हाइड नहीं हुआ है, आपको Z की वैल्यू के साथ में थोड़ा सा खेलना होगा। तो मैं इसके Z के वैल्यू के साथ में थोड़ा सा खेलता हूँ और इस कैमरे को जो है वो ऊपर की तरफ लेकर आता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा कैमरा जो है वो ठीक तरीके से नहीं बैठ रहा है। तो आप क्या करना होगा, अभी मैं यहाँ पर कम कर रहा हूँ तो ये अंदर की तरफ जा रहा हूँ और ज़्यादा कर रहा हूँ तो मतलब लेफ्ट और राइट कर रहा हूँ तो ये बहुत ऊपर जा रहा है और अंदर की तरफ जा रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, स्क्रॉल सेंसिटिविटी जो है इसके साथ में थोड़ा सा खेलना होगा। और अब हम जो चेक करते हैं कि ये ठीक तरीके से जा रहा है कि नहीं, अब तो ये बहुत ही ज्यादा ऊपर जा रहा है तो मैं इसे हंड्रेड कर देता हूँ। हंड्रेड करने के बाद में Z की वैल्यू जो है मैं इसके साथ में थोड़ा सा खेलूंगा और ये यहाँ पर जो है बहुत अच्छा दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि इसके साथ में ही अटैच है। अभी मुझे जो कैमरा जो है ये मेरा कैमरा जो पीछे की तरफ जो है इसका लेंस जो है पीछे की तरफ आ रहा है, तो मुझे इसके लिए क्या करना होगा, यॉ की वैल्यू जो है वाई ए डब्ल्यू, इसको जो प्रोनाउंस करेंगे यॉ करेंगे, पता नहीं क्या करेंगे, तो मैं इसके साथ में थोड़ा सा खेलूंगा और इसे जो है थोड़ा सा मैं इसकी बढ़ा देता हूँ वैल्यू वन थाउजेंड कर देता हूँ। वन थाउजेंड करने के बाद में इसके साथ में थोड़ा सा मैं खेलूंगा और इसे जो है आगे की तरफ मूवमेंट दे दूंगा कि ये आगे का जो है वो रिकॉर्ड कर रहा है। तो इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप बहुत ही जल्दी करना चाहते हो तो इसे one thousand, one thousand one, one point zero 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 कर दीजिए और जो है फिर करिए, जो ये तुरंत हो जाएगा, बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो इसे देखना है हमें कि ये ठीक तरीके से जो है अपने जगह पे आया है या नहीं आया है, अलाइन हुआ या नहीं हुआ है। तो ये थोड़ा सा जो है वो टेढ़ा दिख रहा है मुझे, तो मैं इसे सीधा कर देता हूँ। इसे सीधा करने के बाद में मुझे इसे जो है वो एक्स, सॉरी एक्स नहीं, वाई, वाई से बहुत ज़्यादा पीछे जा रहा है ये, तो मैं इसे वाई की वैल्यू से जो है वो वन थाउजेंड हंड्रेड करके जो है वाई की वैल्यू से मैं इसे थोड़ा सा आगे कर दूंगा ताकि जो मेरी गन है वो भी यहाँ पर अटैच हो जाए। तो ये जो मेरा कैमरा है अभी अटैच हो गया, आप देख सकते हो मैं एफ नाइन प्रेस कर रहा हूँ, बैक कर रहा हूँ। बैक करने के बाद में अगर मैं अपनी गाड़ी चला रहा हूँ तो ये कैमरा मेरे साथ में ही चल रहा है, इस गाड़ी के साथ में ही चल रहा है। तो मुझे अभी नेक्स्ट क्या करना होगा, नेक्स्ट मुझे क्या करना है, अभी मुझे फिर से एफ नाइन प्रेस करना है और यहाँ पर जो है एक गन जो है यहाँ पर अटैच करना होगा। तो मैं क्या करूँगा, एफ प्रेस करूँगा, स्पॉन एंटिटी वर्ल्ड में जाऊँगा, ऑब्जेक्ट में जाऊँगा, सर्च में जाऊँगा, यहाँ पर गन टाइप करूँगा। यहाँ पर गन टाइप करते ही यहाँ पर बहुत सारे जो गन के प्रॉप्स आपको मिल जाएंगे। तो आपको ऐसी गन जो है ऐसी गन को जो सिलेक्ट करना है जिसको हम कस्टमाइज कर सके। जो स्टन गन है मुझसे कस्टमाइज नहीं हो रही है, अगर आपसे कस्टमाइज होगी तो आप स्टन गन यूज़ कर लेना। मगर मैं यहाँ पर जो है मैं दूसरी गन यूज़ कर रहा हूँ जिससे जिसको मैं इजीली कस्टमाइज कर सकूँ, जिसको मैं इजीली कंट्रोल कर सकूँ। तो मैं यहाँ पर एक गन जो है यहाँ पर स्पॉन कर लेता हूँ। आप चेक कर लेना, अगर आपसे स्टन गन जो है मुझसे ये भी कस्टमाइज नहीं हो रही है। अगर कस्टमाइज होती तो जो मेरी जो एरो है वो ग्रीन कलर की आ जाती। जैसे मैं इसको ऊपर मतलब इसे स्पॉन करता हूँ और इसके ऊपर एरो लेके जाता, अपना कर्सर लेके जाता, तो ये ग्रीन कलर का हो जाता। अगर ये ग्रीन कलर का नहीं हो रहा तो मतलब मैं इसे कस्टमाइज नहीं कर सकता हूँ। अगर आपसे कस्टमाइज होगा तो आप कर लेना। आपको यहाँ पे स्टन गन भी मिल जाएगी, ये रही स्टन गन। तो मैं इस पर भी राइट क्लिक कर रहा हूँ, मतलब अपना जो कर्सर है इस पर लेकर जा रहा हूँ, तो मेरे कर, जो कर्सर है वो ग्रीन नहीं हो रहा, तो मैं इसे कस्टमाइज नहीं कर सकता हूँ, तो मैं इसे यहाँ पर अटैच नहीं कर सकता हूँ, मतलब मैं इसे अटैचमेंट नहीं कर सकता अपने कार के साथ में। इसको जो है मैं जो मूवमेंट कर रहा था, रिप्लेस कर रहा था, वो सब नहीं कर सकता हूँ। तो मुझे क्या करना होगा, मुझे दूसरी गन लेना होगा। मैं इसे भी नहीं कर सकता हूँ, तो मैं जो गन को कर सकता हूँ उसी गन को मैं लूंगा। आप ट्राई करके देख लेना स्टन गन के साथ में, किसी भी गन के साथ में, अगर आपसे हो रहा होगा तो आप कर लेना। फिलहाल मैं दूसरी गन ले लेता हूँ। यहाँ पर वो गन मुझे मिल रही नहीं है कि वो कौन सी गन मैंने लिया था। ये रही वो गन, तो मैं इसे कस्टमाइज कर सकता हूँ। आप देख सकते हो कि जिसके ऊपर अगर मैं इसके ऊपर अपना कर्सर लेकर आ रहा हूँ तो मेरा जो एरो है, जो मेरा प्लस का साइन आ रहा है वो ग्रीन हो रहा है, तो मैं इसे कस्टमाइज कर सकता हूँ। तो मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूंगा, आप देख सकते हो कि मैं इसको एडिट कर सकता हूँ। तो मैं इसे क्या करूंगा, यहाँ पर जो है अच्छे से फिट कर दूंगा इस कार के ऊपर, और इसे भी जो है हमें वैसी उसी तरह जैसे मैंने पहले किया था, तो मैं इसे राइट क्लिक करूंगा। ऐसे जगह से सिलेक्ट करना है जैसे कि हमें कोई और ऑब्जेक्ट सिलेक्ट ना हो, तो मैं इसे राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद मैं अटैचमेंट ऑप्शन पे जाऊंगा, अटैचमेंट अटैच टू समथिंग पे जाऊंगा और जो है करंट व्हीकल कर दूंगा। करंट व्हीकल करते ही ये भी जो है इसकी जो वैल्यू है वो चेंज करना होगा, हमें इसे ऊपर की तरफ लाना होगा। तो ये ऊपर की तरफ आ गई, इस तरीके से जो ये ऊपर की तरफ आ रही है। अब ये मेरे कैमरे के अंदर घुस रही है, तो मुझे क्या करना होगा, इसे थोड़ा सा जो है इसकी पिच वगैरह जो है वो चेंज करना होगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जो मेरी पिच है वो चेंज हो रही है, मतलब मेरी नहीं मेरे गन की जो पिच है वो चेंज हो रही है। तो मैं इसे वन थाउजेंड करूंगा और इसकी जो पिच है वो चेंज कर दूंगा और ये जो है ये ऊपर की तरफ आ जाएगी और ऐसा लगेगा कि इसके साथ में ही है। अब मैं यहाँ पर बैक कर रहा हूँ, बैक करने के बाद मैं एफ नाइन प्रेस कर रहा हूँ और आगे की तरफ जा रहा हूँ, तो जो मेरी गन है और जो मेरा कैमरा है मेरे कार के साथ में ही चल रहे हैं। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ, अगर मैं फायर करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो है मेरी कार के अंदर से कुछ निकलता हुआ दिखा रहा है, ये देखो कुछ तो भी ऐसा निकल रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको स्टार्ट में ही करना होगा वो चीज। अभी मैं फायर कर रहा हूँ तो ये फायर तो हो रहा है, पर जो गन में से मेरी जो कार है, मेरे कार में से कुछ ये निकल रहा है गन की तरह, तो मुझे इसके लिए क्या करना होगा, मुझे ये स्टार्ट में ही करना चाहिए था, आप स्टार्ट में ही कर लेना। तो मुझे एफ प्रेस करना है, एफ प्रेस करके कार में से बाहर निकलना है। बाहर निकलने के बाद में हमें जो है यहाँ पर स्टन गन जो है हमें सिलेक्ट करना होगा। स्टन गन, ये रही स्टन गन। अब मैं दोबारा से इस कार के अंदर जाके बैठना चाहता हूँ, तो मैं इस कार के अंदर जाके नहीं बैठ सकता हूँ।
अभी मैं एफ प्रेस कर रहा हूँ, देखिए मैं इस कार में जाके नहीं बैठ पा रहा हूँ। ये सिर्फ इसी कार के साथ में प्रॉब्लम है, इस कार में जो है हम दोबारा से नहीं बैठ सकते हैं। अभी मैं दूसरी कार अगर यहाँ पर स्पॉन करूंगा, जैसे कि मैं आपको स्पॉन करके दिखा देता हूँ। एफ एट मैंने प्रेस किया, व्हीकल ऑप्शन पे गया, स्पॉनर पे गया। स्पॉनर पे जाने के बाद में हमें ऑफ रोड पे जाना है। ऑफ रोड में जाने के बाद में नीचे की तरफ आना है और जो है हमें दूसरी कार जो है कहाँ गई, ये रही वो कार, ये रही वो कार। तो मैं इसे स्पॉन कर लेता हूँ और मैं इस कार के अंदर जो है मैं आके बैठ गया हूँ। अब मैं अगर ये यहाँ से कुछ फायर कर रहा हूँ, जैसे कि कोई बंदा मुझे यहाँ पर मिल जाए जल्दी से, जैसे वो बंदा मुझे यहाँ पर मिल गया है। अभी मैं यहाँ से इसे फायर करूंगा, फायर कर रहा हूँ तो मेरे कार के अंदर से कुछ भी नहीं निकल रहा है। आप देख सकते हो मेरे कार में से कुछ बाहर की तरफ नहीं आ रहा है, जैसे कि उस टाइम पे आ रहा था। ये सिर्फ स्टन गन लोगे तो आपके कार में से कुछ भी बाहर नहीं आएगा और जो है आप इजीली किसे भी डाउन कर सकते हो। तो मैं इसे डाउन करने की कोशिश करता हूँ और ये डाउन हो गया और ये भी डाउन हो जाएगी। सॉरी लगा नहीं उसे। चार सेकंड लेता है ये रिलोड होने के लिए, मतलब फिर से जो है गन फायरिंग करना है तो हमें चार सेकंड लेता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं इसे बाहर निकला, एफ प्रेस करा, इस कार से जो है बाहर निकल गया। अब मुझे फिर से इस कार में जाना है तो मैं एफ प्रेस करूंगा तो इस कार में मैं रिटर्न से बैठ सकता हूं। ये कार, ये सिर्फ इसी कार के अंदर ऑप्शन है जो हमने जो अभी स्पॉन किया था और अटैच किया कैमरा वगैरह, उस कार में जो है वो नहीं बैठता है। आप एक बार ट्राई करके देख लेना, अगर आपके कार के अंदर आपके गेम के अंदर बैठ गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बैठा तो आप जो है इतने से जो है आप अपनी स्टोरी बना सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना वीडियो को, और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए बी हैप्पी एंड बाय।